सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इन्फिनिक्स के न्यू अपकमिंग स्मार्टफोन के बारे में, जो कि Infinix Hot 11 सीरीज के अंदर आपको देखने को मिलेगा। जैसा कि आप सबको पता होगा कि पिछले साल ही इन्फिनिक्स ने Hot 10 सीरीज को लॉन्च किया था, जिसके अंदर आपको काफ़ी अच्छे स्मार्टफोन्स काफ़ी अच्छे प्राइस पर देखने को मिले थे। अब इन्फिनिक्स अपनी Hot 11 सीरीज को भी लॉन्च करने वाला है, जिसके अंदर हमें पहला स्मार्टफोन देखने को मिलेगा Infinix Hot 11s। Phone के रिगार्डिंग दोस्तों काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन हमारे सामने आ चुकी है और फोन के टीजर के अकॉर्डिंग ये स्मार्टफोन आपको 17 सितंबर को इंडिया के अंदर देखने को मिल जाएगा। साथ ही गाइस इस फोन का ऑफिशियल डिजाइन वगैरह भी सामने आ चुका है। सो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं फोन के सभी स्पेक्स की, इसके डिजाइन की। साथ ही गाइस हम बात करेंगे कि फोन की प्राइस वगैरह क्या रहने वाली है। तो स्वागत आप सबका Tech Roj पर। जानकारी के लिए वीडियो में एंड तक बने रहें और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलते रहें। तो दोस्तों इन्फिनिक्स के स्मार्टफोन्स काफ़ी सारे कस्टमर्स को पसंद आते हैं और इनके स्मार्टफोन्स मिड सेगमेंट के अंदर भी काफ़ी अच्छे स्पेक्स के साथ में लॉन्च होते हैं। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों जो हम बात करने वाले हैं Infinix Hot 11s की, उसके अंदर भी दोस्तों हमें काफ़ी अच्छे स्पेक्स देखने को मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों अगर हम बात करते हैं फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी की, तो यार यहाँ पर आपको प्लास्टिक की बॉडी देखने को मिलती है। अगर फ्रंट साइड की बात करें तो यहाँ पर आपको एक बड़ी डिस्प्ले के साथ ही नॉच का डिजाइन देखने को मिलता है। तो फोन का डिजाइन लगभग Realme की सी सीरीज के सिमिलर रहने वाला है। नेक्स्ट गाइस अगर हम बात करते हैं फोन की डिस्प्ले की, तो गाइस यहाँ पर आपको 6.82 इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिल सकती है, जो कि एक एलसीडी डिस्प्ले होगी और फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में आएगी। साथ ही गाइस यहाँ पर आपको अच्छी बात यह है कि 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल सकता है, तो काफी अच्छी ब्राइटनेस दोस्तों इस फोन के अंदर आपको देखने को मिलेगी। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ भी अपग्रेड आपको देखने को नहीं मिलता है, वही सेम डिस्प्ले देखने को मिलती है जैसे कि Infinix Hot 10s के अंदर दी गई थी। डिस्प्ले के बाद गाइस अगर हम बात करते हैं फोन की परफॉर्मेंस की, तो गाइस यहाँ पर आपको MediaTek का Helio G88 processor देखने को मिलता है, जो कि दोस्तों आपको Redmi 10 Prime के अंदर भी देखने को मिलने वाला है, जो कि 3 सितंबर को इंडिया के अंदर लॉन्च होगा। तो यहाँ पर दोस्तों देखने वाली बात यह होगी कि Redmi 10 Prime को ये स्मार्टफोन कैसे बीट करता है। इसके अलावा गाइस यहाँ पर आपको रैम के दो वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे, जिसमें फोर जी बी और सिक्स जी बी होंगे, जो कि दोस्तों सिक्सटी फोर जी बी और वन ट्वेंटी एट जी बी तक की स्टोरेज के साथ में आएंगे। इसके साथ ही दोस्तों आप इसकी स्टोरेज को पाँच सौ बारह जी बी तक माइक्रो कार्ड की मदद से बढ़ा सकेंगे। तो परफॉर्मेंस के मामले में दोस्तों काफी ठीक ठाक स्मार्टफोन ये रहने वाला है और काफी अच्छी दोस्तों आप यहाँ पर गेमिंग वगैरह कर सकते हैं। नेक्स्ट गाइस अगर हम बात करते हैं फोन में कैमरा सेटअप की, तो यहाँ पर आपको रियर में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसका मेन सेंसर रहने वाला है फिफ्टी मेगापिक्सल का। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको टू टू मेगापिक्सल के दो और सेंसर्स देखने को मिलेंगे, जिसमें एक मैक्रो और एक डेप्थ सेंसर रहने वाला है। अगर फ्रंट कैमरे की बात करें गाइस, तो यहाँ पर आपको एट मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा, जिससे आप काफी अच्छी सेल्फीज और वीडियो कॉलिंग वगैरह कर सकते हैं। तो कैमरा सेटअप दोस्तों इस फोन का काफी डिसेंट रहने वाला है और काफी अच्छी कैमरा क्वालिटी दोस्तों आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। कैमरे के बाद गाइस अगर हम बात करते हैं फोन की बैटरी की, तो यार यहाँ पर आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की एक बैटरी देखने को मिलती है, जो कि 18 वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आएगी। तो दोस्तों काफी बड़ी बैटरी यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली है और दोस्तों 18 वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आएगी, तो काफी जल्दी अपने स्मार्टफोन को आप चार्ज कर सकते हैं।
कुछ और डिटेल्स की बात करें गाइस तो यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट बैक साइड में देखने को मिलता है। इसके साथ ही दोस्तों 3.5 mm का ऑडियो जैक और यूएसबी टाइप सी का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों इन्फिनिक्स का ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 11 पर वर्क करता है, तो काफ़ी अच्छी स्पीड दोस्तों आपको 4G कनेक्टिविटी के साथ में यहाँ पर देखने को मिलेगी। अब गाइस अगर हम बात करते हैं फ़ोन की प्राइसिंग की, तो इस फोन की प्राइसिंग रहने वाली है लगभग दस हज़ार के आसपास। इसके साथ ही दोस्तों ये स्मार्टफोन 17 सितंबर को इंडिया के अंदर लॉन्च होने वाला है। सो गाइस ये थी सारी इन्फॉर्मेशन जो कि Infinix Hot 11 ऐसे स्मार्टफोन के बारे में अभी तक निकल कर आई है। आप हमें बताइए कि आप इस फोन के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इस फोन को लेने में इंटरेस्टेड होंगे। अगर आपका कोई और भी कमेंट हो तो दोस्तों आप वो भी लिख सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोज मिलते रहें। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए good bye, have a nice day.